अररिया के झंझारपुर प्रखंड के अररिया ओपी क्षेत्र के परसा गांव के वार्ड चार निवासी कमलेश मंडल के घर तंत्र मंत्र का झांसा देकर उसकी पत्नी मनीषा देवी से लाखों के जेवरात लूट लिए। घटना सुबह की बताई जा रही है। मनीषा देवी और उसकी एक जेठानी दोनों आंगन में थी। उसी वक्त दो लुटेरे उनके आंगन में आते हैं और उनसे तंत्र मंत्र को लेकर बातचीत करते हैं और कहते हैं कि तुम्हें कोई संतान नहीं होगी क्योंकि डायन ने तुम्हें कोख मार दिया है। इसके बाद महिला परेशान हो जाती है और कहती है कि उपाय बताइए तो लुटेरे पानी में कुछ मिलाकर और उसमें अक्षर डालकर उसे पीने को कहते हैं। उसके बाद पूछते हैं कि पानी कैसा लग रहा है तो महिला जवाब देती है कि मीठा लग रहा है। उसके बाद महिला उसके वश में आ जाती है। फिर वो कहता है कि आपके पास जो गहने हैं लेकर के आइए। महिला जाती है और गहने लेकर आ जाती है। इस बीच उसकी जेठानी को बाहर जाने को कहता है। महिला को पानी देता है और कहता है कि इसे फेंक कर वापस आइए। जैसे ही फेंकने जाती है इस बीच जेवरात लेकर रफू चक्कर हो जाता है। घटना के बाद से महिला का रो रो कर बुरा हाल है। वहीं जेवरात लूट की घटना के बाद से ग्रामीणों का उनके घर पर जमावड़ा लगा हुआ है। लोग गहरा अफसोस जता रहे हैं। लगातार हो रही इस तरह की घटनाओं से लोग त्रस्त हैं और पुलिस प्रशासन के लिए भी चुनौती बनते जा रहे हैं। आपको याद होगा कि एक महीने पहले ही नवानी में भी इसी तरह से ठगी का मामला सामने आया था। लगातार हो रही इस तरह की घटनाएं से लोगों को अजनबियों से अब विश्वास उठता जा रहा है। अररिया संग्राम ओपी प्रभारी बलवंत कुमार ने बताया है कि अभी तक कोई आवेदन प्राप्त नहीं हुआ है। जैसे ही आवेदन मिलेगा तो प्राथमिकी दर्ज कर आगे की कार्रवाई की जाएगी।
हमरा पुछलकै जे अहाँके कए गो धियापुता यऽ तऽ हम कहलियै कि तीन गो एगो दूगो लड़की छै एगो लड़का छै। तऽ तब पूछै छै कि से ई बच्चाके केस छी मानतावला तऽ हम कहलियै कि हँ से कहलियै हँ मानतावला केस छै। तऽ एकरा उनटा चाट नहि मारबै से कहलियै।
हूँ केहन अथीमे छलै ई सब ड्रेसमे केहन छलै?
ड्रेस एनाहिते बाबाजीके ड्रेसमे नहि छलै।
आजकल जो है घटना बहुत सुनवाई में आ रहा है और ये बहुत बड़ा स्कैम चल रहा है कि बाबाजी का रूप धर करके और दूसरा दूसरा रूप में आते हैं, अकेली महिला को देख करके अंगना घुस जाता है। तो हम समाज से और जहाँ तक ये वीडियो पहुँचे उनसे आग्रह करते हैं कि किसी को भी अंगना ना आने दें इतने जल्दी, क्योंकि ये बहुत बड़ा एक स्कैम चल रहा है। और प्रशासन से हम मांग करते हैं कि अगर इस तरह का घटना कहीं हो रहा है तो इस पर आप ध्यान दें और जो दोषी है उसको कड़ी से कड़ी सजा दें।